चलो, तो ये आज आप लोगों का फिफ्थ लेक्चर है। अभी तक अपन ने टोटल क्या क्या पढ़ा पूरा देख लेते हैं। टोटल कौन कौन सा डेरिवेशन किया अपन ने। चैप्टर स्टार्ट किया था, सबसे पहले लाइट के बारे में पढ़ा, लाइट की बेसिक प्रॉपर्टी अपन ने पढ़ी क्या होती है, लाइट का रिफ्लेक्शन देखा, रिफ्लेक्शन क्या होता है, प्लेन मिरर की पांचों कैरेक्टरिस्टिक्स देखी कि है ना कि हमेशा इमेज जो बनती है सेम दूरी पर बनती है, जितना दूर ऑब्जेक्ट है, रियल बनती है और सॉरी रियल वर्चुअल बनती है, इरेक्ट बनती है, सेम दूरी पर बनती है, सेम साइज की बनती है और लेटरली इन्वर्टेड बनती है। ये सारी देखा। रेगुलर रिफ्लेक्शन, इरेगुलर रिफ्लेक्शन, ये सारी चीजें अपन ने देखी, ठीक है। फिर उसके बाद क्या देखा अपन ने, फिर उसके बाद अपन ने पढ़ा स्फेरिकल मिरर्स। स्फेरिकल मिरर दो, कॉन्केव और कॉन्वेक्स। सबसे पहला अपन ने डेरिवेशन किया F is equal to R by two का। ये डेरिवेशन एक्चुअल में टेंथ में डेरिवेशन नहीं था, लेकिन अभी अपन ने इसको डेरिवेशन करके निकाला, F is equal to R by two. फिर उसके बाद अपन ने मिरर फॉर्मूला जो है वो अपन ने डिराइव किया, one by V plus one by U is equal to one by F, ये किया। फिर उसके बाद मैग्निफिकेशन फॉर मिरर किया, minus V by U, that is height of image upon height of object. ये सारे डेरिवेशन किए अपन ने, एक दो तीन, ये सारे डेरिवेशन किए हैं, ठीक है। फिर उसके बाद ये पूरा का पूरा मिरर हो गया आपका। यस, मिरर में और क्या पढ़ा था, और कुछ नहीं पढ़ा था, बस सारे टर्म्स पढ़े थे। फोकस क्या होता है, पोल क्या होता है, एपर्चर क्या होता है, प्रिंसिपल एक्सिस क्या होती है, सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या होता है, ये सारी चीजें मैंने लिखवाई नहीं थी, लेकिन आपको पूरी की पूरी बोल दी थी, है ना। लिखा हुआ नोट्स इसमें है, आप लोग इसमें से देख सकते हैं, ठीक है, सारा का सारा। चलो, क्लास टेंथ में जो डेफिनेशन थी, डेफिनेशन पूरी की वही है, बस डेरिवेशंस बढ़ गए और कुछ नहीं। टेंथ का लाइट चैप्टर जो था और ट्वेल्थ का आपका ज्योमेट्रिकल Optics जो चैप्टर है, है ना, इसमें अंतर खाली कुछ नहीं आया है। जो टेंथ में आपने फॉर्मूले डायरेक्ट रटे थे, ट्वेल्थ में वो सारे फॉर्मूले का क्या है, डेरिवेशन। बाकी डेफिनेशन, कैरेक्टरिस्टिक्स, प्रॉपर्टीज सब कुछ सेम है। हाँ, कुछ कुछ आपका जो है वो ऐड हुआ है CBSE में जो टेंथ में नहीं था, जैसे T I R, T I R के बारे में अपन ने एक्स्ट्रा देखा जो नहीं था, एपेरेंट डेप्थ जो है वो नहीं था, है ना, लेटरल शिफ्ट का फॉर्मूला जो है वो क्लास टेंथ में नहीं था। तो जो जितनी भी डेरिवेशन वाली चीजें हैं वो खाली ट्वेल्थ में बढ़ी हैं, बाकी तो पूरा सेम नोट्स वो जो मैंने कहा गया, हाँ पूरा, ठीक है। तो ये पूरा अपन ने मिरर के लिए पढ़ा। फिर अपन ने रिफ्रैक्शन देखा, क्या देखा, रिफ्रैक्शन। देखो बहुत जरूरी है लिंक बनाना, पिछले लेक्चर का आज के लेक्चर से लिंक बनाना। पूरा चैप्टर एक माइंड मैप आपका जुड़ते जाएगा, लिंक जुड़ते जाएगा कि हाँ ये पढ़ा, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये। तो थ्योरी जो है वो ज्यादा लंबे समय तक आपके अंदर रहेंगी। आज घर जाके बस आप ये देख लेना, क्या आप आंख बंद करके इसका डेरिवेशन कर सकते हो, इसका कर सकते हो, इसका कर सकते हो क्या, नहीं तो करके देख लेना, लिख के देख लेना, नहीं होता है तो एक बार देख लेना कॉपी में कहां पर था, जहां अटक रहे हो, फिर दोबारा एक बार प्रैक्टिस करना। सारे डेरिवेशन ही है पूरे इस चैप्टर में, ठीक है। और न्यूमेरिकल जो आते हैं वो डायरेक्ट इसके बेस पे आते हैं, और थ्योरी तो पूरी टेंथ वाली है जो मैंने आपको प्रिंट आउट करके दी। पूरा चैप्टर में जितने भी क्वेश्चंस आएंगे CBSE बोर्ड में क्लास ट्वेल्थ में, आप एकदम एक नंबर तरीके से कर सकते हो। मेन तो है डेरिवेशन, फिर जो इक्वेशन में डायरेक्ट न्यूमेरिकल्स, न्यूमेरिकल्स भी आपको प्रैक्टिस अभी हो जाएगी आपकी एक्सरसाइज की, आप जो जितने भी क्वेश्चंस हैं वो पूरे अपन डिस्कस करेंगे, है ना। और फिर उसके बाद अगर आपको लगता है तो अपन एक्स्ट्रा कोई रेफरेंस बुक भी ले सकते हैं, अगर आप लोगों को उसके बाद समय मिलता है क्वेश्चन सॉल्व करने का तो अपन कर सकते हैं।
फिर रिफ्रैक्शन में अपन ने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डिफाइन किया, है ना। तो रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मान लो किसी भी एक मीडियम का मैं बोल रहा हूं तो क्या होता है, speed of light in upon speed of light in medium, ये होता है। लेकिन रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मतलब ए का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बी के रेस्पेक्ट में, तो वो क्या होगा, refractive index of A upon refractive index of B. लेकिन वेलोसिटी के टर्म में क्या होता है, देखो उल्टा, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाल रहे हैं उसकी वेलोसिटी नीचे, तो अगर वेलोसिटी के टर्म में लिखोगे तो किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाल रहे हैं, ए का, तो उसकी वेलोसिटी नीचे, ऊपर बी की। ये पढ़ा था अपन ने, है ना, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पढ़ा। फिर लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन पढ़ा, पहला और दूसरा Snell's law, N one sine I is equal to N two sine R. याद आ रहा है, पूरा लिंक हो रहा है सारे लेक्चर्स, जितने भी पुराने लेक्चर्स हैं सारे लिंक होते जाएंगे। ये चौथा है, पांचवा लेक्चर है, है ना, फिफ्थ लेक्चर ही आपका। अगले क्लास में भले ही डेढ़ घंटे दो घंटे की कंप्लीट करेंगे पूरा पूरा चैप्टर, ठीक है। तो N one sine I is equal to N two sine R, Snell's law आपने पूरा का पूरा पढ़ा था। फिर रिफ्रैक्शन में अपन ने पढ़ा था refraction through parallel glass slab. जब भी पैरेलल ग्लास स्लैब से लाइट जाती है तो हल्की सी शिफ्ट हो जाती है, ये लेटरल शिफ्ट का फॉर्मूला भी अपन ने डिराइव किया था, ठीक है। कितना आया था, T sine I minus R upon cos R. ये आपके एनसीईआरटी में नहीं है, लेकिन फिर भी अपन ने ये डिराइव किया था, ये जो शिफ्ट है लेटरल शिफ्ट, इसका अपन ने फॉर्मूला डिराइव किया था। और अपन ने देखा था एंगल आई हमेशा एंगल ई के बराबर होता है, इंसिडेंट रे रिफ्लेक्ट और इमरजेंट रे दोनों क्या होती हैं, पैरेलल, बस थोड़ी सी शिफ्ट होती है, और वो शिफ्ट का फॉर्मूला है T sine I minus R upon cos R. यही था ना कि T cos I minus R, नहीं सही था, यही था, ठीक है। ये पूरा का पूरा फॉर्मूला अपन ने देखा। फिर अपन ने देखा एपरेंट डेप्थ, क्या देखा, अगर पानी के नीचे कोई है, मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, है ना, तो वो एक्चुअल में थोड़ी ऊपर दिखाई देती है, क्योंकि यहां से जो रेज जो सीधी जा रही हो तो सीधी सीधी गई, और जो ऐसे गई वो हल्की सी बैंड हो गई, तो क्या लगेगा कि ये दोनों रेज किसी इस पॉइंट से आ रही हैं, तो वो एक्चुअल डेप्थ ना दिख करके आपको एपरेंट डेप्थ दिखाई देती है। तो एपरेंट डेप्थ का फॉर्मूला मैं क्या बताया था, एक्चुअल डेप्थ, या डी लिखोगे तो D dash is equal to D into N two by N one. Refraction के बाद लाइट जहां जा रही है वो एन टू, रिफ्रैक्शन से पहले लाइट जहां आ रही है वो एन वन। इसका डेरिवेशन भी किया था क्या कि डायरेक्ट बताया था? डायरेक्ट बताया था, चलो ठीक है। अगर डेरिवेशन किया होगा तो ठीक, लेकिन इसका डेरिवेशन एनसीईआरटी में नहीं है, इसका डेरिवेशन आप लोगों को रटना नहीं है। डेरिवेशन ये ये तीनों का बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तीनों का डेरिवेशन आपको रटना है। ये डेरिवेशन भी याद करने की आवश्यकता नहीं है, ये डेरिवेशन भी याद रखने की आवश्यकता नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। हाँ मेरे को लग रहा है नहीं, इसका डेरिवेशन मैंने ऑफलाइन किया था, ऑनलाइन लाइव क्लास में नहीं किया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये सब पढ़ा था अपन ने, याद आ रहा है। फिर अपन ने पढ़ा रिफ्रैक्शन एट कर्व्ड सरफेस। जब भी कर्व्ड सरफेस में लाइट रिफ्लेक्ट होती है तो फॉर्मूला डिराइव किया था N two by V minus N one by U is equal to N two minus N one by R. ये पढ़ा था फॉर्मूला अपन ने, रिफ्रैक्शन एट कर्व्ड सरफेस। फिर रिफ्रैक्शन एट कर्व्ड सरफेस, अगर लेंस, लेंस क्या होता है अपन ने देखा था, कॉन्केव और convex, a piece of transparent material having at least one side spherical या bounded by at least one spherical side is called lens. तो अब लेंस में क्या हो रहा है, लाइट दो बार रिफ्रैक्ट हो रही है, तो दो बार ये फॉर्मूला लगा के अपन ने फॉर्मूला डिराइव किया था, दो फॉर्मूले डिराइव किए थे, एक तो mirror lens formula one by V minus one by U is equal to one by F, एक ये फॉर्मूला डिराइव किया था लास्ट क्लास में, फोर्थ क्लास में तो किया था इसको।
One by V minus one by U is equal to one by F. और एक दूसरा फॉर्मूला अपन ने डिराइव किया था, लेंस मेकर फॉर्मूला, बहुत इंपॉर्टेंट है lens maker formula. One by F is equal to N relative या म्यू रिलेटिव, आप लोग म्यू लिखते हैं ना, mu relative minus one. Mu relative मतलब mu of lens upon mu of surrounding. What is mu relative? Mu relative is mu of lens upon mu of surrounding. Mu relative minus one into one by R one minus one by R two. R one R two को हमेशा कैसे रखना है, साइन के साथ, है ना। अगर जैसे ये उधर साइड कर्व्ड है तो यहां आएगा सेंटर तो पॉजिटिव, इसका इधर आएगा तो इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या लेना है, नेगेटिव। बात समझ में आया? R one R two proper sign के साथ होगा और म्यू रिलेटिव आपका क्या है, mu of lens upon mu of surrounding. अभी तक टोटल चार लेक्चर में ये सब पढ़ा और कुछ बचा नहीं। आगे बढ़ेंगे अब अपन, है ना, अपन अब आगे बढ़ेंगे, मैग्निफिकेशन देखेंगे, पावर देखेंगे, है ना, कुछ एनसीईआरटी के एग्जांपल्स करते हुए जाएंगे, एनसीईआरटी के जितने भी एग्जांपल्स हैं, है ना, एडिशनल एग्जांपल फिर मैं इसमें और ऐड करके आपको दे दूंगा, ठीक है। बता देना, थोड़ी मेहनत कर देना, टाइप वाइप करने तुम लोगों को ही बुला लूंगा मैं, ठीक है। वाह क्या टाइपिंग है, एम ए कैपिटल जी, चलो ठीक है कोई बात नहीं, मैग्निफिकेशन ही दिखा रहा है वो एक बड़ा छोटा, ठीक है, है ना, ठीक है। तो अब मैग्निफिकेशन सिंपल सी बात है भैया, मान लो ये लेंस है, यहाँ पर ऑब्जेक्ट है, ऐसे यहाँ पर इमेज बनी, तो ये हो गया हाइट ऑफ इमेज, ये हो गया हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, ये 90 डिग्री है दोनों और ये वर्टिकली अपोजिट एंगल, तो दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो गए। तो सिंपल सी बात आप क्या बोल सकते हो, height of image upon height of object is equal to height of image upon height of object. तो दो ट्रायंगल अगर सिमिलर होते हैं तो साइड्स का रेशियो इक्वल होता है। अरे पता है ना, इसको तो यूज भी कर रखे हैं इसलिए अभी जल्दी यूज कर रहा हूं। कोई भी दो ट्रायंगल अगर सिमिलर होते हैं, और सिमिलर कैसे प्रूफ करते हैं, कोई भी दो एंगल इक्वल, दो ट्रायंगल के कोई भी दो एंगल आपस में इक्वल प्रूफ कर दो तो वो दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएंगे, सिमिलर। और अगर कोई भी दो ट्रायंगल अगर सिमिलर है तो आ, क्या बोलते हैं, उनके साइड्स का रेशियो क्या होगा, इक्वल। तो H I by H naught is equal to V by U is equal to V by U. और H I by H naught को ही अपन क्या बोलते हैं, मैग्निफिकेशन, ठीक है। अब आप बोलोगे सर साइन तो पुट किया ही नहीं, अरे भाई ठीक है, V positive U negative, height of image यहां नेगेटिव और ये पॉजिटिव, तो माइनस माइनस दोनों साइड क्या हो जाएगा, कट जाएगा, इसलिए मैंने इसको लिखा ही नहीं, ठीक है। तो अब अब ये फॉर्मूला आपका साइन के साथ आया है, मतलब अब आप जब भी सॉल्व करो साइन के साथ, अगर प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर कोई बन रहा है ऑब्जेक्ट या इमेज तो पॉजिटिव, नीचे तो नेगेटिव। पोल के या ऑप्टिकल सेंटर, यहां पर क्या होता है, ऑप्टिकल सेंटर, ऑप्टिकल सेंटर के राइट में पॉजिटिव, लेफ्ट में नेगेटिव, मतलब ऑप्टिकल सेंटर के राइट में पॉजिटिव, लेफ्ट में नेगेटिव। प्रॉपर साइन के साथ पुट करेंगे और मैग्निफिकेशन का सिंपल सा फॉर्मूला आ गया जिसमें कोई डेरिवेशन ना के बराबर एक लाइन का है, खाली लिखना है। हाँ वैसे तो अच्छे से इज्जत से लिखोगे तो एक थोड़ा सा हो ही जाएगा, दोनों नाम लिख करके और दोनों दोनों ट्रायंगल को सिमिलर प्रूफ करोगे, this angle equal to this angle, this angle equal to this angle, फिर प्रॉपर्टी लिखोगे, आ, आ, क्या प्रॉपर्टी लिखोगे, Ratio of sides of similar triangles are equal, ये प्रॉपर्टी लिखोगे फिर उसके बाद ये लिखोगे तो थोड़ा बड़ा हो जाएगा, बट बाकी इसका डेरिवेशन भी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। मेन जितने डेरिवेशन इंपॉर्टेंट है मैंने आपको बता दिया, ठीक है, सारे के सारे। वो लेटरल शिफ्ट का फॉर्मूला बिल्कुल भी फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, डेरिवेशन इंपॉर्टेंट नहीं है, और वो एपरेंट डेप्थ का डेरिवेशन इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। डेरिवेशन जो जो इंपॉर्टेंट है, हाँ लेंस मेकर फॉर्मूला का डेरिवेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है लेंस मेकर फॉर्मूला का डेरिवेशन, ये बात याद रखना। लेंस मेकर फॉर्मूला, फिर मिरर फॉर्मूला, आपका लेंस फॉर्मूला, ये सारे फॉर्मूले के डेरिवेशन तो है ही। आगे बढ़ते हैं, मैग्निफिकेशन हो गया, चलो ये क्वेश्चन सॉल्व करो, एक मिनट का टाइम, सॉल्व करो, जल्दी से सॉल्व करो। एनसीईआरटी का क्वेश्चन नहीं है,
थ्रो वो क्या होता है?
ओरल सवाल है।
बोलो सब।
ये मैजिक मेरे को भी दिखाना था लेकिन पैसे नहीं है मेरे पास।
अच्छा मैजिशियन है मैग्निफिकेशन
मैजिशियन, और ये ये चीज हमको करके दिखाई गई थी डीपीएस बिलासपुर में जब मैं क्लास नाइन्थ में था, और मैंने इसका आंसर दे दिया था when I was in class ninth, क्योंकि मैंने उस समय क्लास टेंथ का ये पढ़ लिया था कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता क्या है, और ये जादू करके दिखाया गया था टीचर द्वारा।
वन पॉइंट थ्री
गलत, 1.47 इज द आंसर.
अच्छा वन से डिवाइड हो जाएगा।
देखो आपको क्या बोला, एक लिक्विड है उसमें ग्लास को डाला तो गायब हो गया। गायब कब होगा? थ्रू थ्रो ऑफ लिक्विड, मतलब लिक्विड के अंदर उसको डाला, एक लिक्विड है उसके अंदर एक लेंस को डाला तो गायब हो गया। अभी रील्स देखना, अभी आ जाएगा, अभी बात कर रहे हैं ना, तुम्हारा फोन सुन रहा है, अभी रील्स आ जाएगा तुमको, है ना। ऐसे दिखाएगा कि भैया एक कंटेनर के अंदर कुछ एक पीला कलर का लिक्विड है, उसके अंदर एक ग्लास डाले गायब, दूसरा ट्रांसपेरेंट लिक्विड है मतलब आर पार का दिखेगा, हल्का येलोइश टाइप का रहेगा, उसके अंदर एक बीकर डाले गायब, दूसरा बीकर डाले गायब, तीसरा बीकर डाले गायब। क्यों गायब हुआ? क्योंकि जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ग्लास का था जो डाले वो लोग, वही रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसका था? वाटर का, या जो सॉल्यूशन था उसका। तो लाइट बैंड ही नहीं हुई। अगर लाइट बैंड ही नहीं हुई तो आपको दिखा ही नहीं कि कुछ बीच में है, तो डिसअपियर हो गया। बात समझ में आई? तो यहां पर भी जो ये लिक्विड है, ये लिक्विड डिसअपियर हो गया, और लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या था? 1.47, तो उस लिक्विड का भी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना होगा? 1.47। Is that clear? आगे बढ़े, चलो बाकी तो इतना एनसीईआरटी को ना मैं क्या बोलूं यार, धन्य है, प्रणाम प्रभु एनसीईआरटी को। मतलब एग्जांपल्स तक एक अच्छे से नहीं दिया है कि भाई कोई फॉर्मूला आया है यूज तो कम से कम उस फॉर्मूले के ऊपर एक एक एग्जांपल तो दें। चलो ठीक है, अभी मैं तुमको कराऊंगा क्वेश्चंस। चलो लो एक कर ही लो, बच्चों वाला क्वेश्चन एक कर ही लो तुम लोग, है ना। इसको मिटा के यहीं पर क्वेश्चन दे देता हूं मैं तुम लोगों को। गजब हो गया अभी, मतलब लेंस फॉर्मूला पढ़े तुम लोग, है ना, और लेंस मैग्निफिकेशन फॉर्मूला पढ़े, और एनसीईआरटी में एग्जांपल क्या क्या दिया है, ये ये मतलब एक एक एग्जांपल दे देता भाई। सच में यार जो बनाया है ना एनसीईआरटी इस बार की, या जो डिलीट किया है ना सिलेबस से, प्रभु आपको नमन, है ना। चलो आगे देखते हैं, इधर देखो एक आध क्वेश्चन लो कर ही लो। और कई एक्सरसाइज में भाई ऐसे क्वेश्चंस भी दिए जिसकी थ्योरी पूरे बुक में कहीं है ही नहीं है भाई। के क्या फूक के बनाया था भाई एनसीईआरटी को। चलो अब देखो इधर एक आध क्वेश्चन ले लो, ठीक है, टफ दूं कि इजी? चलो लेंस मेकर फॉर्मूला एक लेंस है कॉन्वेक्स जिसका इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर है 10 सेंटीमीटर, इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर है 20 सेंटीमीटर, इसका रिफ्लेक्टिव इंडेक्स है 2, ठीक है, और ऑब्जेक्ट रखा हुआ है भैया यहां से 20 सेंटीमीटर पे, तो बताओ इमेज कहां बनेगी?
बाहर का
बाहर का वन कुछ नहीं दिया तो हमेशा वन लोगे, हमेशा एयर मानोगे, अगर कुछ भी नहीं दिया बाहर का तो हमेशा वन मानोगे।
एयर
जल्दी से सॉल्व करो, एक आध क्वेश्चन कर ही लो। लो इसमें मैग्निफिकेशन भी ऐड कर ही देते हैं। यहाँ पर ऑब्जेक्ट की हाइट है 4 mm, तो इमेज की हाइट भी बता दो, लो सारा सब यूज हो जाएगा। एक एग्जांपल ऐसा दे देता तो क्या बिगड़ जाता एनसीईआरटी का? कम से कम भाई थ्योरी पढ़ रहे हो, उसके बाद एग्जांपल, ये एनसीईआरटी वाले ये समझ लिए कि भाई कोई बच्चा एनसीईआरटी से पढ़ता ही नहीं है, सब रेफरेंस बुक से पढ़ते हैं। हाँ केस वेस तो नहीं हो जाएगा ना? <laughs>
स्पीड अपॉन
चलो कहीं एक केस भी हो जाएगा तो इसी बहाने फेमस हो जाएंगे। <laughs> चलो जल्दी से जल्दी से जल्दी से।
इसमें क्या निकालना है?
वो तो मेरे को नहीं मालूम इमेज कहाँ बनेगी, कैसी बनेगी, उसकी हाइट कितनी होगी, हाइट ऑफ इमेज, सब कुछ निकालना है इमेज के बारे में।
हनुमान चालीसा कौन कौन पढ़ता है सुबह? पढ़ते हो रोज एक बार? मीनिंग मालूम है पूरा हनुमान चालीसा का? मतलब दो दो लाइन पढ़ के उसका मतलब समझाते जाओगे? मतलब या तो पढ़ो मत, या पढ़ो तो मतलब जान के पढ़ो, तभी उसका फायदा है, साइकोलॉजिकल इफेक्ट्स है। जैसे मैं वो नहीं पढ़वाता हूँ, उसका मतलब तुमको मालूम है ना, तभी उसको पढ़ने का फायदा है। अगर आपको उसका मतलब नहीं मालूम तो उसको पढ़ने का कोई फायदा नहीं है। जैसे उसमें क्या है, I strongly believe in myself, मैं मेरे को अपने ऊपर पूरा भरोसा है। I forgive myself for all my mistakes, मैं अपने सारी गलतियों के लिए अपने आप को माफ किया हूँ, क्योंकि इसके बिना आप आगे नहीं बढ़ सकते, है ना। फिर क्या है, I am bright talented and successful student, अपने ऊपर पूरा कॉन्फिडेंस है कि भैया हाँ मैं ब्राइट हूँ, टैलेंटेड हूँ, भले ही पढ़ने में अच्छा नहीं हूँ तो भाई किसी और चीज में अच्छा हूँ, लेकिन हूँ किसी ना किसी, ब्राइट तो हूँ भाई, टैलेंटेड भी हूँ। I am confident in my abilities to achieve all my goals, मैं कॉन्फिडेंट हूँ भैया कि मेरे अंदर इतनी काबिलियत है कि मैं अपने सारे गोल को अचीव कर लूंगा। तो अब जैसे ये है, ये आप रोज रोज पढ़ोगे तो आपके माइंड में इफेक्ट करेगा, सबकॉन्शियस माइंड में। सेम वैसे ही हनुमान चालीसा भी जो है इतनी बड़ी, जो आप रोज अगर आप पढ़ रहे हो उसको, तो आपको उसका मतलब पता होना चाहिए। उसका हर एक एक लाइन में ऐसे ही एफर्मेशंस हैं। भगवान शंकर ने ये हनुमान चालीसा लिखी है, इसलिए वो साक्षी है कि जो भी इसे पढ़ेगा उसे निश्चित ही सफलता प्राप्त होगी, है ना। इस टाइप के पूरे एफर्मेशन स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक हैं। जब आप उसको रोज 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 पढ़ोगे मतलब के साथ, है ना, या स्टार्टिंग में मतलब के साथ पढ़ो और जब मतलब याद हो जाए उसके बाद डायरेक्ट हनुमान चालीसा पढ़ो, तब वो इतनी मिरेकुलस इफेक्ट देगा ना, मतलब आप समझ नहीं सकते, इतनी मिरेकुलस इफेक्ट। मतलब मेरे साथ हो चुका है, मैं इसलिए बता रहा हूं। If you don't, you start Hanuman Chalisa every day, every day. Are you understanding what I am saying?
भैया ये ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस सेंटीमीटर ना? ओ
हम्म, चलो बताऊं क्या, बहुत टाइम हो गया,
अरे आप बात में अटका दिए थे, रुक जाओ रुक जाओ।
मैं कहां बात में अटका दिया था, मैं तो ज्ञान दे रहा था, ज्ञान की बात।
एफ आ गया वन पॉइंट एफ आ गया ट्वेंटी, तो ये आ जाएगा, बी आ गया टेन सेंटीमीटर। सुनो लो, फोर एम एम को फोर सेंटीमीटर कर दूँ क्या?
हम्म,
फोर एम एम को फोर सेंटीमीटर कर दूँ?
नहीं,
तो मिलीमीटर कितना होता है भाई?
ये देखिए होनहार छात्रों को,
हंड्रेड मिलीमीटर होता है ना,
वन क्या?
वन सेंटीमीटर से हंड्रेड मिलीमीटर होता है ना, मिलीमीटर है, हंड्रेड मीटर पागल है, सॉरी सही बोला ना, इतना बता दो।
हंड्रेड
क्या
वन सेंटीमीटर हंड्रेड मिलीमीटर,
टेन,
टेन मिलीमीटर। अच्छा सॉरी सॉरी सॉरी
ये है Divyansh Bansal, S R V M
<laughs> यार, Please please
class 12।
I I T N
please please, okay, इतना इतना वो देने की जरूरत नहीं है भाई।
वाईफाई फिर काम नहीं कर रहा,
सर ये आगे यू क्या दिया था हमको, ट्वेंटी इन्वर्टेड बनेगी, ठीक है, जो इमेज होगी वो इन्वर्टेड बनेगी, उसका जो डिस्टेंस होगा वो टेन सेंटीमीटर होगा। और क्या पूछे थे, मैग्निफिकेशन
कहाँ बनेगी?
उस साइड पे बनेगी,
राइट साइड
लेंस के राइट साइड में बनेगी, इन्वर्टेड है और रियल बनेगी। और इसका जो हाइट की इमेज ऑफ हाइट आएगी वो आएगी वन अपॉइंट ट्वेंटी सेंटीमीटर, सेंटीमीटर
चलो देखते हैं, चलो फटाफट करते हैं, फटाफट। ठीक है, सबसे पहले तो फोकल लेंथ निकाल लेते हैं। वन बाई एफ की वैल्यू क्या हो जाएगी, म्यू रिलेटिव मतलब two by one minus one मतलब वन इंटू, इतनी अच्छी वैल्यू दी हूं बताओ भाई, upon one upon R one ten plus में minus one by minus twenty plus हो जाएगा। ठीक है, इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर प्लस, इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर माइनस, तो माइनस इंटू माइनस प्लस, अरे माइनस, और ये, ये minus minus into minus plus, अरे ये इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर प्लस आया यहाँ, तो इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर कहाँ आएगा, माइनस। गजब बात करते हो भाई, very good very good very good. आगे देखते हैं, आगे देखते हैं। तो ट्वेंटी एलसीएम, तो two three, three by twenty, तो फोकस आ गया ट्वेंटी बाई थ्री। अब फोकस आ गया तो फॉर्मूला लगा दो, lens formula, one by V minus one by minus twenty is equal to, is equal to one by F, मतलब थ्री बाई ट्वेंटी। तो वन बाई वी की वैल्यू आ जाएगी, प्लस उधर जाएगा minus three by twenty minus one by twenty, that means two by twenty. वाह कितनी सुंदर वैल्यू आ गई वी की, टेन सेंटीमीटर मतलब प्लस टेन। भैया यहां बन रहा है इमेज प्लस टेन,
लेंस लगाया
ठीक है, प्लस टेन सेंटीमीटर भी निकला।
तो भी सही है।
सही है।
पता नहीं क्या हो गया है।
चलो ठीक है, क्या वी की वैल्यू आ गई, यहां पर भी गलत कर दी होगी, प्लस माइनस कुछ सही आ गया होगा फिर, दो बार गलती, वाह। लेकिन चलो वी की वैल्यू कितनी आ गई, टेन। अब मैग्निफिकेशन क्या होता है, height of image upon height of object. इसको मैं कन्वर्ट क्यों नहीं कर रहा हूं, क्योंकि भैया रेशियो है, ये मिलीमीटर में लिया हूं तो ये भी किसमें आएगा, मिलीमीटर में, तो कन्वर्ट करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। Is equal to V by U, V है टेन बाई यू कितना है, यू है माइनस ट्वेंटी, तो जीरो ने जीरो को मार दिया बेरहमी से, टू टू जा फोर, तो हाइट ऑफ इमेज आ गया माइनस टू मिलीमीटर, कितना आ गया, माइनस टू मिलीमीटर। इतना इजी क्वेश्चन था, प्लस माइनस में गड़बड़ी, और यही होती है सारे बच्चों से गड़बड़ी, बस प्लस माइनस की। चलो पावर ऑफ लेंस, तो खुद बताओ पावर का मतलब क्या है, पावर ऑफ लेंस अपन ने क्या डिफाइन किया है, ability of a lens to converge. Actual में डाइवर्ज लिख देते हैं, बुक्स में लिखा हुआ है कन्वर्ज और डाइवर्ज, लेकिन कन्वर्ज करने की जो क्षमता है उसी को अपन क्या बोलते हैं, पावर। क्या बोलते हैं, पावर। कन्वर्ज करने की जो क्षमता है उसी को अपन क्या बोलते हैं, पावर, ठीक है। कन्वर्ज करने की जो क्षमता है दैट इज कॉल्ड पावर. तभी तो कन्वर्ज की जगह डाइवर्ज करता है तो उसको माइनस बोलते हैं, उल्टा काम कर रहे हैं ना, इसलिए माइनस बोलते हैं। बात समझ में आई क्या, है ना? तो आप लिख भी सकते हो the ability of a lens to converge और डाइवर्ज, बट एक्चुअल में क्या है, कन्वर्ज वाले को अपन पावर डिफाइन किया इसलिए उसको प्लस बोलते हैं, और डाइवर्ज वाले को क्या बोल देते हैं, माइनस। किसी अब जैसे आपका कॉन्वेक्स लेंस है तो ये क्या करता है, पैरेलल रेस को कन्वर्ज करके एक पॉइंट में मीट कराता है, और कॉन्केव क्या करता है, पैरेलल रेस को एक दूसरे से डाइवर्ज कर देता है, दूर कर देता है, है ना। तो ऐसा लगता है कि वो किसी एक पॉइंट में जाकर के मिल रहे हैं। तो जो अब अपन ने क्या डिफाइन किया है, कन्वर्ज करने को पावर, तो इसको पावर बोलेंगे पॉजिटिव और इसकी पावर बोलेंगे नेगेटिव। बात समझ में आई? क्योंकि अपन ने डिफाइन किया है कि भैया जो कन्वर्ज करने की जो क्षमता है दैट इज कॉल्ड पावर. अब कन्वर्ज की जगह डाइवर्ज कर रहा है तो अपन क्या बोलेंगे उसको, नेगेटिव पावर। डेफिनेशन में बोल सकते हो कन्वर्ज और डाइवर्ज। अब एक बात बताओ, पावर ज्यादा किसकी होगी, जो ज्यादा मोड़ेगा, जो रेस को ज्यादा मोड़ेगा उसकी पावर ज्यादा। अब मान लो दो दो लेंस हैं, एक लेंस ये है और एक लेंस ये है, ठीक है। यहां पर रेस आई, यहां के मिली, कम मुड़ी, कम मुड़ी, देखो इतनी तो मुड़ी, और यहां पर रेस आई, भाई साहब बहुत मुड़ गई, ये देखो ना बहुत ज्यादा मुड़ी। तो हुआ क्या, यहां पर फोकल लेंथ ज्यादा, यहां पर फोकल लेंथ कम, मतलब फोकल लेंथ जितनी कम होगी पावर उतनी ज्यादा। बात समझ में आई है ना? तो फोकल लेंथ जितनी कम पावर उतनी ज्यादा, तो power is defined as one by F, और एफ को मीटर में रखेंगे तो जो पावर की यूनिट आएगी वो आएगी डायोप्टर। क्या आएगी, डायोप्टर। तो जब भी आपसे कोई पूछता है कि आपके चश्मे का नंबर कितना है, तो आपसे खाली ये मत बोलना minus two minus one point five, बोलना माइनस वन पॉइंट फाइव डायोप्टर, ठीक है।
Minus one point two five minus point seven five ऐसा कुछ है दोनों में
पॉइंट सेवन
डायप्टर। चलो आगे बढ़े। अच्छा वो अभी रिकॉर्ड हो रहा है, लाइव जाते तो हो ही नहीं पाता, पूरा नेट ही नहीं चल रहा एकदम भी।
तो डाल दोगे ना?
नेट चले तब तो अपलोड करूँ मैं। हाँ चल गया नेट। चलो आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। चलो कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस, लेंस का कॉम्बिनेशन, जैसे देखो यहाँ एक लेंस के पीछे दूसरा लेंस है तो कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस। ये फोटो ली गई है स्टडी डॉट कॉम से, है ना, तो हमें कोई कॉपीराइट क्लेम ना दे, ठीक है। चलिए, हाँ
कुछ नहीं।
चलो, हाँ
इसकी जगह लिख देते हैं।
कुछ नहीं।
अगर आप कहीं से कॉपीराइट इमेज उठा रहे हो और अगर आप उनका नाम वहां पर लिखे हुआ है तो कॉपीराइट क्लेम वो नहीं दे सकता, क्योंकि आपने बता दिया भैया कहाँ से लिया है। वहां देखो अच्छी दिख रही है, यहाँ फैल गया ना इतना बड़ा स्क्रीन में। हाँ चलो बैठो बैठो जल्दी से, पंद्रह मिनट है बस, जल्दी जल्दी। कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस, ठीक है, कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस। मान लो दो लेंस, अच्छा यहां पर याद रखना दो बातें अपन मानेंगे कि भैया लेंस खाता पीता नहीं है, क्या है मतलब पतले हैं, लेंस क्या है पतले हैं, अरे मतलब पतले हैं बोल रहा हूं भाई, कॉमेडी भी नहीं समझते हो यार तुम लोग, है ना।
हाँ।
खाते पीते घर की नहीं है लेंस, पतले पतले हैं एकदम थीन। हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, थीन लेंसेज। और दूसरी बात कि वो दोनों बहुत एक दूसरे से पास में रखे हुए हैं। अगर एक दूसरे से पास में रखे हुए नहीं है, उनके बीच में चार सेंटीमीटर पांच सेंटीमीटर का भी अंतर है, तो फिर आप कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस का फॉर्मूला नहीं लगाओगे, आप अलग अलग पहले की इमेज दूसरे के लिए ऑब्जेक्ट वैसे सॉल्व करोगे। Is that clear? एक क्वेश्चन है एनसीईआरटी में, इसीलिए कह रहा हूं, यहां एनसीईआरटी ने क्वेश्चन दिया है, वाह गुड, ठीक है। <laughs> चलो तो अपन ने दो चीजें मानी, पहली चीज मानी कि लेंस हमेशा क्या है, थीन, और दूसरी बहुत पास पास रखी हुई है, ताकि अपन इस पॉइंट को और इस पॉइंट को अलग ना मान के पूरा एक ही पॉइंट मान सकें। समझ रहे हो? ठीक है, इज दैट क्लियर? अब मान लो यहां पर था ऑब्जेक्ट, तो अब इसके वजह से एक इमेज बनेगी कहीं पर ऐसे जाती, इसको बोल दिया मैं आई डैश, इंटरमीडिएट इमेज, और अब ये ये लेंस और मोड़ देगा तो मान लो फाइनल इमेज बनी यहां, तो ये है मेरा फाइनल we, ये है मेरा यू, और ये जो है इसको मैं बोल देता हूं इंटरमीडिएट इमेज वी डैश, इसकी फोकल लेंथ एफ वन, इसकी फोकल लेंथ एफ टू। ठीक है क्या, क्लियर है? तो दोनों बार लेंस फॉर्मूला लगा दें। पहले वाले में देखो one by V dash, one by V minus one by U is equal to one by F one, पहले पहले मिरर के लिए, पहले लेंस के लिए।
V dash हाँ
अब दूसरे लेंस के लिए देखो ये ऑब्जेक्ट है और ये इमेज, तो दूसरे लेंस के लिए क्या फॉर्मूला लगेगा, one by V minus one by V dash, U अब क्या है V dash is equal to one by F two. दोनों इक्वेशन को ऐड कर दूं क्या?
हाँ।
दोनों इक्वेशन को ऐड कर दूंगा तो वन बाई वी डैश को वन बाई वी डैश बेरहमी से मार डालेगा, है ना। तो क्या आ जाएगा देखो, one by V minus one by U is equal to one by F one plus one by F two. अरे one by V minus one by U तो वन बाई एफ होता है ना, तो इन दोनों का कंबाइंड इफेक्ट जो है, अगर मैं उसको बोलूं एफ इक्विवेलेंट है ना, या नेट फोकल लेंथ दोनों का, या फिर सिंपल ये ये दोनों मिला के क्या बन जाएगा वन बाई नेट एफ, दोनों का मिला के जो इफेक्ट है फोकल लेंथ का, नेट फोकल लेंथ दोनों का मिला करके, तो वो क्या हो जाएगा one by F one plus one by F two.
हाँ।
तो सिंपल है, फाइनल पावर हो जाएगा P one plus P two plus P three plus so on, जितने भी होंगे। अरे वन बाई एफ को तो पी बोलते हैं, तो P one P two P three हो गया कॉम्बिनेशन। आगे बढ़े, आगे बढ़े या ना बढ़े, दिखाई दे रहा है कि नहीं दे रहा है? आगे बढ़ते हैं। अब इस चैप्टर के बाद क्या करेंगे पता है, सारे चैप्टर का वन शॉट वीडियोस बनाएंगे, रिवीजन वीडियोस।
पहला बोले उसका वो करवाओ सारे डेरिवेशन।
हाँ तो वो तो वन शॉट में हो जाएगा पूरा। मेरे ख्याल से ज्योमेट्रिकल Optics का वन शॉट वीडियो तीन चार घंटे का तो बन ही जाएगा।
जब
अब एनर्जी एनर्जी थोड़ा मल्टीविटामिन की गोली वोली लेके आऊंगा।
जब तक नहीं उस दिन तो हवा नहीं।
हाँ अच्छा, हाँ उस दिन हवा नहीं यार, छुट्टी है।
आप पहले हवन कर लो, उसके बाद जो करना है कर।
चलो क्वेश्चन सॉल्व करो जल्दी से। अब देखो यहाँ पर दोनों लेंस के बीच की दूरी है, डायरेक्ट फॉर्मूला नहीं लगेगा, यहाँ इंडिविजुअली करना है।
नहीं।
यहाँ एनसीईआरटी वालों ने क्वेश्चन दे दिया सीधे कड़क कड़क।
कारण
जल्दी से सॉल्व करेंगे, चार बजने वाले हैं, हमको चार बजे जाना है। मेरे को लग रहा है दिसंबर से पहले ही सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा तुमको।
कर सकते हैं।
दी है ना दूरी, तो बस पहले वाले की वजह से इमेज बनाओ, वो दूसरे वाले के लिए ऑब्जेक्ट, फिर दूसरे वाले के लिए इमेज बनाओ, वो तीसरे वाले के लिए ऑब्जेक्ट। तीन बार लेंस फॉर्मूला लगाना है, पूरा बता दिया मैं, उसके बाद भी क्या बच्चे की जान लोगे, जल्दी से करो ना। चलो हो गया, बताऊं?
क्या क्या नहीं बता रहे हैं।
चलो देखो इधर देखो, पहले वाले के लिए फॉर्मूला लगा रहा हूं, ठीक है। हाँ एक बात तो मैं बताना भूल ही गया था, कॉन्वेक्स के लिए फोकल लेंथ आपको हमेशा लेना है क्या, पॉजिटिव, और कॉन्केव के लिए आपको फोकल लेंथ हमेशा क्या लेना है, नेगेटिव, ठीक है, चाहे मिरर हो चाहे लेंस, हमेशा, क्योंकि सेकंड प्रिंसिपल फोकस लेते हैं, ठीक है।
हाँ हाँ मैंने लिया मैंने लिया।
चलो आ, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, तो इसके लिए फॉर्मूला अगर मैं लगाऊंगा तो मैं क्या बोलूंगा, one by V minus one by U is equal to one by F, correct. Minus ने माइनस को मार दिया, उधर जाएगा तो माइनस बन जाएगा one by thirty, thirty LCM, ten three three minus one two, तो वी की वैल्यू आ गई thirty by two, that means equal to पंद्रह सेंटीमीटर। आई वी की वैल्यू पहले वाले की, मतलब यहां से पंद्रह दूर इमेज बन रही है, यहां से पंद्रह, तो ये पांच कम कर दूंगा तो यहां से तो दस ही उधर बनी इमेज।
हाँ।
तो इसके लिए अब जो u होगा वो क्या होगा, प्लस टेन। इसके लिए जो u होगा वो क्या होगा, प्लस टेन। खुद सोचो ना, यहां से इमेज बनी है पंद्रह सेंटीमीटर में, अब यहां पर फॉर्मूला लगाना है तो यहां से कैलकुलेट करनी है ना दूरी, तो पांच कम कर देनी है। अब u हो गया minus plus ten, plus ten. अब इसके लिए फॉर्मूला लगाऊंगा, इसके लिए तो क्या फॉर्मूला लगाऊंगा, one by V minus one by U is equal to one by F minus ten. अरे दिया ही है, प्लस माइनस करके दिया है यार, नहीं दिया होता तो भी आपको प्लस माइनस लेना था।
उसका जीरो।
गुड एनसीईआरटी। चलो माइनस उधर जाएगा तो plus, minus one by ten plus one by ten, मतलब भैया इसका देखो जो फोकल लेंथ है वहीं पर रे आ रही है, है ना, वहीं पर आ रही है, तो क्या आ जाएगी, इंफिनिटी में इमेज बनेगी। V की वैल्यू क्या आ गई, जीरो, सॉरी v की वैल्यू जीरो नहीं आई, sorry sorry sorry, one by V की वैल्यू जीरो, वन बाई we की वैल्यू जीरो, मतलब v की वैल्यू क्या आ गई, इंफिनिटी, ठीक है। वन बाई जीरो क्या होता है, इंफिनिटी, ठीक है, तो आपकी यहाँ से इमेज जो आ रही है वो कैसी आ रही है, पैरेलल, और पैरेलल रेज हमेशा कहाँ पर मिलेंगी, फोकस पे, तो इसके फोकस में, तो यहाँ से थर्टी दूरी में मिलेंगी। तो आपको क्या बताना था, find the position of image by the lens. तो आपको ऐसा आंसर दोगे या तो thirty centimetre from the last lens, या ऐसे बोलोगे thirty plus ten plus fifteen, forty five, forty five from the first lens on the right side, ऐसे आंसर देना पड़ेगा। इजी क्वेश्चन था, टफ तो नहीं था ये बिल्कुल भी। कितना समय लगा दिए रे। चलो ठीक है, हो गया कंप्लीट। अब क्या बचा, प्रिज्म।
ब्रिज।
मेन तो बचा है प्रिज्म, है ना। टी आई आर वगैरह के तो एग्जांपल देख लिए थे अपन। प्रिज्म देखना है, प्रिज्म के बाद वो आ, थोड़ा सा चाँद सितार, सितारों की बात करनी है, मतलब थोड़ा रेनबो वगैरह की, रिफ्रैक्शन वगैरह की, ये सब की, स्कैटरिंग ऑफ लाइट की, फिर Optical Instruments.
फिर माइक्रो
बस ये लास्ट क्लास में हो जाएगा पूरा का पूरा, एक घंटा भी नहीं लगेगा पूरा को, एक घंटा भी नहीं लगेगा।
फिर माइक्रो माइक्रो।
हाँ बस एक बात ये है कि अगर आप लोगों के पास रेफरेंस बुक है तो लेके आओ, कि हिडन जो सब टॉपिक्स है ना वो रेफरेंस बुक में दिख जाता है, एनसीईआरटी में है नहीं कुछ भी, ठीक है। खाली प्योर एकदम हंड्रेड परसेंट एनसीईआरटी में भी करेंगे ना तो एक एक वर्ड बाई वर्ड रीड करना पड़ेगा उसको तुमको, ठीक है। चलो तो फिर आज की क्लास एंड करते हैं। जैसे मैंने आपको कहा था कि छह लेक्चर में पूरा ज्योमेट्रिकल Optics कंप्लीट होगा, तो ये पांचवा लेक्चर आपका कंप्लीट हो गया है, लास्ट लेक्चर में आपका हो जाएगा, और ये भी सिर्फ थर्टी फाइव मिनट का, और लास्ट वाला भी उससे कम का ही हुआ था, ठीक है। तो अब लास्ट लेक्चर जो आपका होगा उसमें आपका पूरा ज्योमेट्रिकल Optics एनसीईआरटी के हिसाब से खत्म हो जाएगा। उसके बाद जो एक्स्ट्रा लेक्चर्स होंगे उसमें एक में जैसे आपका पूरा डेरिवेशन वापस से करेंगे एक में, है ना, और एक में कुछ एक्स्ट्रा बातें जो हैं वो अपन करेंगे जो एनसीईआरटी में नहीं दी हुई हैं लेकिन रेफरेंस बुक पे दी हुई हैं, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे आपसे अगली क्लास में। तब तक के लिए हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए Sourabh Sir की क्लास। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर देना। Tata, bye bye.